Hello students, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Amplitude Studies 2.0 में। देखिए, आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जब हम Exam में आंसर शीट लिखते हैं तो उसमें जो Questions का ऑर्डर होता है, जिसके जिसके हिसाब से सॉल्यूशन हम देते हैं आंसर लिख करके, तो उसके क्रम का क्या प्रभाव पड़ता है हमारे नंबरों पे। तो अगर हम नियम की बात करें तो नियम तो यही कहता है कि आप बच्चा जो है वो किसी भी ऑर्डर में क्वेश्चन को Solve कर सकता है। जैसे मान लीजिए सपोज करिए क्वेश्चन नंबर थ्री आपको अच्छा आता है तो आप क्वेश्चन नंबर थ्री पहले अच्छा कर दें। क्वेश्चन नंबर फाइव अगर अच्छा आता है उसके बाद तो कम अच्छा आता है तो उसको उसके बाद करें। क्वेश्चन नंबर वन आपको सबसे टफ लगता है तो उसको सबसे लास्ट में करें। इस तरह से किस ऑर्डर को कहीं से कहीं भी जो है वो ले जाया जा सकता है। और कुछ बच्चे ऐसा होते हैं जो बिल्कुल एकदम उनको सारे आंसर सेम याद हैं, वो चाहें तो क्वेश्चन नंबर वन टू थ्री फोर five इस तरह से भी कर सकते हैं। तो ध्यान दीजिए, मैंने जो है वो दोनों ही तरीकों पर जो है वो किसी के पे भी क्रॉस का निशान नहीं लगाया है कि मैंने एक पे क्रॉस लगाया हो एक पे सही लगाया हो। मैंने केवल इतना किया है कि इस पे सही का निशान लगाया है तो इस पे मैंने दो बार सही का निशान लगा दिया है। मतलब कहने का यह है कि जब Exam में कॉपी चेक की जाएगी तो ये भी इसको भी नंबर वही मिलेंगे, लेकिन इस बच्चे को एक्स्ट्रा प्रिविलेज मिल सकता है थ्योरी Questions में। ऑब्जेक्टिव टाइप Questions में तो देखिए उतने ही नंबर मिलने हैं जितने की जितने का वो क्वेश्चन है। लेकिन जहाँ पर बात आती है जैसे कोई डेरिवेशन है या कोई एक लैंग्वेज वाला क्वेश्चन है जिसमें बच्चे ने डेढ़ दो पेज लिखा है और पाँच में से मान लिया सपोज एग्जामिनर उसे साढ़े तीन तीन सात देना चाह रहा है, लेकिन अगर उसका मूड अच्छा है, वो कॉपी से खुश है आपकी, तो वहाँ पे वो चार साढ़े चार तक भी दे सकता है। तो वहाँ पे आकर के मार्क्स में थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ सकता है। तो इसलिए मैं ये सजेस्ट करूँगा कि अगर आप बिल्कुल अच्छे तरह से पढ़ के गए हैं तो फिर आप सीरियल वाइज ही क्वेश्चन करें। और अगर सीरियल चेंज करना भी है तो तो उस केस में जो है वो आप उसके पार्ट्स को कभी ना टच करें। मैं इसका एग्जांपल आपको बता देता हूँ कि जैसे मान लीजिए सपोज करिए क्वेश्चन नंबर फोर का ए बी सी तीन पार्ट हैं और क्वेश्चन नंबर फाइव के भी ए बी सी तीन पार्ट हैं। तो अगर आप क्वेश्चन का ऑर्डर चेंज कर रहे हैं, मतलब पांचवा पहले कर रहे हैं चौथा बाद में कर रहे हैं, तो पांचवें के तीनों पार्ट फिर उसके साथ एक साथ करें और चौथे के तीनों पार्ट जहाँ भी करें तो वो तीनों एक साथ करें। तो अगर आप क्वेश्चन का ऑर्डर चेंज करें तो उनके पार्ट्स का मतलब ऑर्डर कभी ना चेंज करें। मतलब कभी आप फाइव का ए कर रहे हैं, फिर फोर का बी कर रहे हैं, फिर बाद में जाकर के फाइव का बी कर रहे हैं, फिर फोर का सी कहीं और कर रहे हैं। तो इस तरह से अगर करेंगे तो फिर ये और ज़्यादा उलझाने वाली चीज़ हो जाती है। हालाँकि नियमानुसार इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कहीं कहीं किसी बोर्ड की कॉपी में ये भी लिखा रहता है कि अगर पार्ट्स आप इधर उधर करते हैं और वो चेक होने से छूट जाते हैं तो उस केस में एग्जामिनर का दोष नहीं होगा।
तो कुछ कुछ बोर्ड्स में मैंने ऐसे देखा, इस तरह से लिखा रहता है। तो अगर आप क्वेश्चन ऑर्डर चेंज कर रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन उसको उससे भी बचें। और अगर मान लिया सपोज करिए आप पार्ट्स इधर उधर कर रहे हैं तो फिर थोड़ा सा ज़्यादा दिक्कत हो जाती है। तो इसलिए आप अगर इतना ज़्यादा मेहनत करते हैं, इतना ज़्यादा पढ़ाई करके गए हैं कि आपके लिए सभी क्वेश्चन बराबर हैं। मैं अपनी ही बात बताऊं, जब मैं Exam देता था तो मैं बिल्कुल सेम क्वेश्चन, मेरे लिए क्वेश्चन नंबर वन भी वैसा ही रहता था, क्वेश्चन नंबर एट भी वैसा ही रहता था, क्वेश्चन नंबर टेन भी वैसा रहता था। बस मुझे ये सेलेक्ट करना पड़ता था कि मैं दस में है तो अगर Choice है तो कौन से पाँच करूं, और कौन से पाँच करने के बाद फिर मैं ऑर्डर वाइज उनको करता चला जाता था। इस तरह की कोई चीज़ ही नहीं आती थी कि पहले ये कर लूँ, नहीं तो मैं पता लगा भूल गया बात तक, या ये क्वेश्चन कम तैयार है इसे जल्दी से कर लूँ और उसके बाद पता लगा ये भूल गया मैं तो दिक्कत हो जाएगी। ऐसा कुछ नहीं होता था। जैसे फ्री फ्लो के हिसाब से माइंड से चीज़ें निकलती हैं, वैसे ही क्वेश्चन जो है वो कॉपी पे हम करते चले जाते थे। तो आप इतना अच्छा तैयारी करें कि आप ऑर्डर से सारा अगर क्वेश्चन करते हैं तो वो बेस्ट सिचुएशन होगी। एग्जामिनर अपनी कॉपी, आपकी कॉपी देख करके इतना खुश हो जाएगा क्योंकि उसे तो निश्चित ही आपको उसके अंत में फ़ायदा उसका ज़रूर मिलेगा। तो यही बात मैं इस वीडियो में समझाता समझाना चाहता था। मुझे उम्मीद है आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। अगर कोई भी क्वेरी है आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी बातों का जवाब दे सकें। और अगर चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। मिलते हैं आपसे ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।